नमस्कार आप देखरें भारसमाचार और मैं हूँ आपके साथ श्रतायादव भारसमाचार के खास प्रोग्राम नक्षत्र में आप सभी दर्शकों का स्वागत हैं नक्षत्र में हम आपको बताते हैं कुछ खास उपाय जो आपके जीवन में प्रगदी और उन्नती राएंगे उन्ही उपायों को सही विदी विधान से बताने के लिए हमारे साथ स्टूडियों मौजूद हैं आचार राजीव शुकला जी जो आज आपको बताएंगे कैसा रहेगा आपका आच का दिन और क्या है वो खास उपाय जो आपको आगे बढ़ने में मदद करेंगे बारत समाचार के सब विधिदर शुको को आचार राजीव शुकला का प्रणाव इस प्रकार से अगर विवेक में कोई वस्तू आती है तो वो वस्तू को आपको जरूर अजमा के देख लेना चाहिए क्योंकि वो काम की होती है आज हम बात करेंगे आपका जो भविश्य बताया जाता है कई पद्यतियों से एक पद्यती होती है मूलांक मूलांक पद्यती जो होती है उसमें आपका जो डेट ऑफ बर्थ होता है जैसे मानलीजे आज हम बात करते हैं मुलांक आर्थ वालों की तो मुलांक आर्थ वालों का आर्थ नमबर शनीदे पोगता है लेकिन मुलांक आर्थ कैसे बनता है मानीज़ 26 तारिक को आपका जनाम हुआ है या 17 तारिक को इस प्रकार से आप निकाल निकाल ले इसके कुछ जोतिशी उपाये हैं अगर मुलांक आर्ट वाले इसको देख रहे हैं तो कुछ चीजें हनुआन जी से बड़ा संबंद रहता है हनुआन जी का लॉकेट पेंडेंट इत्यादी जरूर पहना करें पुलांक आर्ट वाले बहुत अच्छा इनको बल मिलेगा लोहे की स्टील की अनिक प्रकार की आप सूर की उंगली में रिंग फिंगर जिसको उसमें आप पहन सकते हैं हारे और नीले रंग की पेंड बहुत ही शुब आपको रहेगी अगर आप उसको रखते हैं तो तो इस प्रकार से कई चीजें हैं आप देख सकते हैं दिन जैसे 5, 14, 23, 6, 15 यानि कि ये दिन तिवस, उत्म, वाहन नंबर की अगर हम बात करें तो 51 लिखवा के जरूर रखें मॉबाइल नंबर 6 से शुरू हो के अंत में 6 या 5 वाला अंक ये भी अच्छा जा सकता है कई प्रकार से आप मुलांक आठ वालों के लिए आप जान सकते हैं देख सकते हैं कितनी चीजें उपलब्ध हैं जो आप ठीक कर सकते हैं केवल मुलांक जानके जैसे ओम शरी हनुवते नमा इस मंतर का जाब करें बड़ा ही जाब होगा दिशा है जरसे दक्छन पूर्वा उत्तर दिशा और अगर अंक की बात करें तो 6 और 6 का पीतल का यंतर जरूर अपने पास अंक का रखें तो आप लोगों ने इसको देखा होगा नोट किया होगा मुलांक आठ वालों के लिए अन्य मुलांक के लिए भी हम जरूर बातचीत आगे करेंगे गुरू जी आप दर्शुकों को बताईए आज की बारा राश्यों का राशी फल क्या कह रहा है और क्या है मों खास उपाए जो आगे बढ़ने में मदद करेंगे मेश राशी वालों आज का दिन आपकी आशाओं पे आकांशाओं पे अपेक शाओं पे कुछ खरा उतर सकता है घर एम बाहर अन्कूल बातावर मिलने से मंद्शाह कार करने से पर श्रम करने से आप बिलकुल नगवरा है किसी सुजन से अनन्द दायक समचार भी आपको प्राप्त होता हुआ देखा जा रहा है घर में सुख के सादनों की खर्टारी पे आप खर्च करेंगे क्या कर ले उपाहे आज का सवा मिटर लाल वस्त लेले चमकीला वस्तर मंदिर में दान करें चैकंक, गुलाबी और लाल रंगी चुब है रचब राशी वालों परिवार में कुछ अन बन हो सकती है लेकिन अप्रिय घटना होगी तो बहुत ही छणिक होगी ठीक हो जाएगी बाद में प्राता काल का समय थोड़ा सा आलस से आपका बीच सकता है पड़ोसी से इतियादी या आस-पास के लोगों से मित्रों से भी वर्चस को लेकि कुछ तना हो सकता है वाणी वहवार से किसी का आहित ना हो इसका आप धिहान लगें पर जनुग साथ मिलके, यातरा पिकने की या मनोरें जन के कुछ भी साधना अप अपना सकते हैं गरेलु कारेों में तोड़ा अधिक वियरस्ता कार्यों में हो सकती है आज उसको न चेड़े बगवान भासकर का और विश्णु सहसनाम का पाठ जरूर करें नारंगी रंग दो कांग तीन कांग दोनों ही आच्छे हैं करकराशी की बात करें आज का दिन पहले से कुछ थोड़ा बहतर दिख रहा है बीच बीच में वातावरन कुछ खराब हो जाएगा उसमें आपको करोध आ सकता है तो वातावरन को अपने को समभाल के चले काम की गती दीमी रहने से आर्थिक परिशानी होगी मादक पदार्तों से थोड़ा दूर रहिये भागी-दारी के कारे में हानी होने की संभावना आपकी यह लंबी आत्रा होने की संभावना है आदेत दैस्तोत्र का पाठ करें और श्री सूक्त का पाठ भी करें गुलावी रंग साथ काव शोग है सिंगराशी वालों आपके दिन चर्या थोड़ी सी आज आव्यवस्तित हो सकती है कुछ ज्यादा काम आप ले सकते हैं अपने गाम के समय भी दिमाग में थोड़ा वेपरीत विचार लगे रहेंगे उनसे दूर हो जाएं आच के दिन कुछ न कुछ आपको कमी लगेगी लेकिन वो दूर हो जाएगी मितर परिवार के सात्मर वाल पतातों से दूर है लाल फल का दूद का सुखे मेवे का और अन का दान करें गहरा गुलाबी एक कांग शुपे करन राशीयवालों की बात करें करें फिजूल की हो सकता है तो थोड़ा सा समय एकांत में धन या उससे अधिक या अन्य विश्यों पर भैस ना करें पूर ये नोजित आपकी अगर परटन की योईड़ना है तो बिगाड़ सकती है गर के सदस्की सेहत को लेकर थोड़ा चिंता आपको हो सकती गाय को गुड़ खिलाए उससे भी खिलवाएं सही हो जाएगा मेंदी एक का शुब है तुला राशी की बात करें तो आज का दिन आपका मिला जुला फल देने वाला है मिक्स्ट रिजल्ट आपको मिलेंगे अर्थिक रूप से मध्यान तक का समय आपका वैसे ठीक रहता हुआ दिखाई देगा दल्ला की भैक कि परिवेक्षा खर्च आपके अधिक होते हुए दिखें जा रहे हैं तुला राशी वालों परिवार में पज्ट्रक संपत्ती को लेके टकराओ आपका हुआ देखा जा रहा है विवेक्स से काम लियें अन्न का दान करना अच्छा है और मूंग की दान कदान करना आज का दिन आपका सामान्य फल दाइक रहने वाला है कुछ विशेश कार नहीं करने पर भी दिन भर आपका कुछ आलत से कब हो रहेगा सेहत भी आपकी थोड़ी सी प्रतिकूल रहेगी अनुकूलता आप से थोड़ी सी आज दूर जा रही है निश्करेता की भावना रहने की संभावना है तो आप अपनी चीजों को डाइवर्ट करिए चीजों को गुरुवार का आपका उपाए अच्छा रहेगा लेकिन इसके साथ ही आप अपनी माता का अशिरवाद ले संद्राइस कलर चैकंग शुभ है धन्राशी की बात करें आपका किसी प्रकार के शौंक में मन यतीत हो सकता है मन पसंद काम करने की आपकी जो इच्छा है वो आप कर सकते हैं लेकिन कुछ कम आज बोलने की तरफ ध्यान दे अपने भावों को कम शब्दों में प्रकट करें उत्तम भोजन बाहन का आपको सुख प्राप्त होगा धन्राशी वालों आपके कुछ अप्टे हो सकते हैं शिवलिंग पर अच्छा दूद चांदी के लोटे से आप गिलास इत्यादी से चड़ाएं तो चाहे तीन कंग पी लारा रहा शुब है अब हम बात करते हैं मकरराशी मकरराशी वालों कुछ गलत निर्णे से आपको कश्टों का सामना करना भी सकते हैं सामाजिक चेतर में आर्थिक चेतर में धुका उन्ने की प्रबल संभावना है धन की समस्या कड़ी हो जाएगी लेकिन आप अपनी युक्तियों से उसको निकाल लेंगे लेकिन चिर्चिड़ापन स्वभाव में आ सकता है कि जी सड़यन्त मफस्ने की आपकी संभावना सफेद मिस्टान आप दे लोगों को जिसको जिसको भी वित्रित करें और सत्रा कंखारा राना शुब है कुमबराशी वालों आज का दिन आपका बेहतर रहने वाला है अच्छा प्रभाव आपको मिलेगा विदेश संभन्दी कारियों में आपका व्याधान कुछ आता हुआ देखा जा रहा है पहारी इस्थानों से संभन्द आकास्मिक कष्ट आपको देखना पड़ सकता है समाजिक रूप से भी लेकिन आपका दिन अच्छा देखा जा सकता है बोला जा सकता है मान बढ़ने से गर्वित हो सकते हैं शिवलिन पच्चनी की डालर पित करें और कच्चा पनीर लेके पक्षियों के सामने डालें कववे त्यादी पे अच्छा रहेगा नीला रंग आठकांग शुभा है अब हम बात करेंगे मीन राशी की मीन राशी वालों आज का दिन आपके लिए अनुकूल है प्रतुकूलता है आप से आज दूर रहेंगी मनो कामना पूर्थी का अगर इंतजार है तो आज आपको मिल सकता है मध्यान के आसपास इसके पूर्ण होने पे आपको पुशी भी मिलेगी काम दंदे की अपिक्छा अनुसार आपका धन लाब आपको मिलता रहेगा परें सारी राशिया गुरू जी आप दर्शुकों को बताईए आज का पंचांग क्या कह रहा है दिन में कौन से समय रहेगा शुब और किस समय रहेगा राहुकाल तो आज आपने जाना कैसा होगा आपका आज का दिन और क्या है वो खास उपाय जो आपको आगे बढ़ने में मदद करेंगे और ज्यादा जानकारी के लिए आप गुरू जी को कॉंटेक्ट भी कर सकते हैं 800-40-36524 पर ये उनका वाटसेप नंबर है इस पर आप टेक्स मेसेज कर अपने सवालों के जबाब भी पा सकते हैं और साथ ही गुरू जी की इमेल आईडी है राजिवशुक्ला ओनलाइन आज के नक्षमें बस इतना ही तल फिर आप सभी से मुलाकात होगी विशेज जानकारी के साथ तब तक के लिए देखते रहिए भारस समचार नमस्कार